हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करने वाले हैं nervous tissue के बारे में। nervous tissue जो है वो Animal tissue का लास्ट टाइप है। इसके पहले जो थर्ड टाइप है, इसके पहले की जो थर्ड तीनों टाइप हैं उन्हें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। कौन-कौन से? एपिथेलियल टिश्यू सबसे पहली वीडियो में उसे डिस्कस किया था, देन हमने किया था मस्कुलर टिश्यू को डिस्कस, एंड देन लास्ट में किया था कनेक्टिव टिश्यू को डिस्कस। तो आज जो लास्ट बचा है वो है nervous tissue. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। I am Chanchal Maheshwari and I welcome you all again on biology corner. So the first question that arise here कि what is nervous tissue and where it is present in body. So nervous tissue जो होता है वो हमारी बॉडी में नर्वस सिस्टम के अंदर प्रेजेंट होता है। अब नर्वस सिस्टम क्या है और ये कहाँ प्रेजेंट होता है? तो जैसे हमारी बॉडी में कई सारे सिस्टम्स हैं, हमारी बॉडी कई सारे सिस्टम से मिलके ही तो बनी हुई है। जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, और सभी के अलग-अलग फंक्शन हैं, सब अपने अपने फंक्शन में स्पेशलाइज्ड हैं, अपने अपने काम में स्पेशलाइज्ड हैं। तो बिल्कुल उसी तरह जो nervous tissue है वो भी नर्वस सिस्टम में प्रेजेंट है, और जो नर्वस सिस्टम है वो भी एक काम में, पर्टिकुलर काम में स्पेशलाइज्ड है, मतलब केवल एक सिंगल ही काम है उनका। ठीक है, अब नर्वस सिस्टम क्या है? तो नर्वस सिस्टम को समझने से पहले ये समझते हैं कि जो नर्वस सिस्टम है वो तीन चीज़ों से मिलके बना हुआ है। ये डायग्राम देखिए, इस डायग्राम में कौन-कौन सी चीज़ें है जो दिखाई दे रही है। सबसे पहला ब्रेन यहाँ दिखाई दे रहा है, देन स्पाइनल कॉर्ड जैसा कुछ दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे नर्व्स जैसा भी कुछ हमें दिखाई दे रहा है। तो इन्हीं तीन चीज़ों से मिलके बना होता है नर्वस सिस्टम। ठीक है, तो बेसिकली नर्वस सिस्टम जो होता है वो ब्रेन से, स्पाइनल कॉर्ड से, ये जो लॉन्ग रॉड टाइप स्ट्रक्चर हमें दिखाई दे रहा है, और नर्व से। स्पाइनल कॉर्ड से निकले हुए हैं ये येलो कलर के थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो पूरी बॉडी में स्प्रेड होते हैं, फैले हुए होते हैं। तो इन तीनों चीज़ों से मिलके बना होता है नर्वस सिस्टम। अब इसका काम क्या होता है, किस तरह काम ये करता है, इसे समझने के लिए हम एक घर से, आपके ही घर से इसे कंपेयर करते हैं। ठीक है, तो बॉडी में जिस तरह नर्वस सिस्टम का काम होता है उसी तरह आपका एक घर भी सिस्टम है जिसमें तीन मेंबर हैं। जिस तरह नर्वस सिस्टम तीन तीन चीज़ों से मिलके बना हुआ है, वैसे ही आपके घर का भी जो सिस्टम है वो तीन मेंबर से मिलके बना हुआ है। कौन-कौन से तीन मेंबर? फादर, जो आपके ब्रेन का रोल प्ले करेंगे, स्पाइनल कॉर्ड और स्पाइनल कॉर्ड से निकले हुए सारे नर्व्स, ठीक है, वो आपकी मदर का रोल प्ले करने वाले हैं। और जो सेंस ऑर्गन की हम यहाँ बात करेंगे, कौन-कौन से, बेसिकली फाइव सेंस ऑर्गन होते हैं बॉडी में, आईज, ईयर्स, टंग, हैंड्स। ठीक है, आईज, ईयर, टंग्स, हैंड्स। तो हम यहाँ बात करेंगे हैंड्स की। तो ये जो हैंड्स हैं, सेंस ऑर्गन, इनका काम अभी आप कर रहे हो। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ क्या काम होता है कि जब भी हमारे सेंस ऑर्गन किसी चीज़ को जब कोई काम करते हैं तो उन उसके लिए इन्फॉर्मेशन जो होती है वो ब्रेन से आती है। और इस, इस इंफॉर्मेशन को लेके आने का काम कौन करता है? ये स्पाइनल कॉर्ड से जो नर्व्स निकली हुई हैं, जो येलो कलर में हमें दिखाई दे रही हैं, ये मैसेज को लेके जाती हैं सेंस ऑर्गन तक। सिमिलरली अगर सेंस ऑर्गन से किसी मैसेज को जाना है तो यहाँ से मैसेज जाएगा नर्व्स के थ्रू और वो ब्रेन तक जाएगा। और ब्रेन का क्या काम होता है सभी लोगों को पता है, इसके पास ही कैपेबिलिटी होती है थिंकिंग, लर्निंग, मूवमेंट, सारी कैपेबिलिटी। अगर हम किसी चीज़ को देख भी रहे हैं तो वहाँ भी इंफॉर्मेशन ब्रेन से मिलती है, अगर सुन भी रहे हैं तो भी इंफॉर्मेशन ब्रेन से मिलती है, और अगर किसी चीज़ को टच भी कर रहे हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन भी हमें ब्रेन से ही मिलती है कि हमें किसी काम को करना है या नहीं करना है। ठीक है, तो हम बात कर रहे थे सिस्टम की। अब आपके जो सेंस ऑर्गन है, यानी कि आप, आप किसी चीज़ को करना चाहते हो, किसी काम को करना चाहते हो, किसी चीज़ को छूना चाहते हो, लेकिन आपको उस काम को करने से पहले परमिशन की ज़रूरत है। किससे? आपके फादर से। लेकिन आप डायरेक्टली उनसे नहीं पूछ सकते, ठीक है, आप में इतनी कैपेबिलिटी नहीं है, तो आप क्या करोगे, ये जो इन्फॉर्मेशन है अपनी मदर तक पास करोगे कि वो जाके उनसे परमिशन ले, तो आपकी मदर आपकी इन्फॉर्मेशन को लेके जाएगी आपके फादर तक और उन्हें वो इन्फॉर्मेशन देगी। Then आपके फादर जो है वो डिसाइड करेंगे उस इन्फॉर्मेशन को सुन के कि वो काम करने लायक है या नहीं है। फिर वो अपनी, अपना जो डिसीजन है वो अपनी मदर को देंगे, उस इन्फॉर्मेशन को वो लेके आएंगे और वो इन्फॉर्मेशन आपकी मदर आप तक लेके आएगी। बिल्कुल यही मैकेनिज्म जो है वो नर्वस सिस्टम में फॉलो होता है। जैसे सेंस ऑर्गन को किसी चीज़ को टच करना है, सपोज समझिए अगर आपने किसी हॉट वेसल को टच कर लिया और आपको गर्म लगा, तो ये जो मैसेज है आपके सेंस ऑर्गन में जो न्यूरॉन्स हैं ये वो मैसेज को लेके जाएंगे। यहाँ पे न्यूरॉन्स या नर्व्स किसका काम कर रहे हैं? मदर का काम कर रहे हैं। ये इस मैसेज को लेके गए कहाँ? ब्रेन तक, और ब्रेन ने डिसीजन लिया हाथ हटाओ नहीं तो जल जाएगा। तो ये जो मैसेज है ये मदर अगेन यहाँ तक लेके आएगी, मतलब नर्व्स यहाँ तक लेके आई एंड then muscles ने अपना काम किया उस मैसेज के अकॉर्डिंग और आपने हाथ तुरंत हटा लिया। कि तो ये जो पूरी एंटायर प्रोसेस है ये बोलने में बहुत लग रहा है कि बहुत देर से होती होगी, लेकिन विद इन अ सेकेंड ये चीज़ होती है, पता भी नहीं चलता है। ठीक है, इसीलिए हम तुरंत अपना हाथ वहाँ से हटा लेते हैं अगर कोई चीज़ गर्म लगती है तो। सिमिलरली एक और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे अगर हम सन की तरफ, अगर हम सन की तरफ बहुत देर से देख रहे हैं और हमारी आंखें जल रही है, तो आंखों को वहाँ से हटाना है, आंखें जल रही है, ये मैसेज कहाँ से आता है? ब्रेन से आता है कि भाई आंखें हटा लो, आंखें जल रही है। तो ये जो मैसेज है पहले ब्रेन तक जाता है कि भाई सन की तरफ कंटिन्यूसली हम देख रहे हैं, then brain decide करता है कि भाई आंखें ख़राब हो जाएगी, हटाओ, तो ये मैसेज जाता है एंड then हम अपनी आंखों, आंखों को हटाते हैं। तो बस यही पूरा काम है नर्वस सिस्टम का। ठीक है, घर फैमिली सबसे समझ लिया, अब इसे स्टार्ट करते हैं।
nervous tissue को स्टार्ट करते हैं। अब ये तो बात की ही नहीं कि nervous tissue कहाँ प्रेजेंट होते हैं। तो हमने अभी बात की थी नर्व्स की, ये नर्व सेल्स होते हैं और हमें पता है कि ग्रुप ऑफ सेल्स से ही nervous tissue बनता है। तो बस nervous tissue हमारी बॉडी में, पूरे नर्वस सिस्टम में प्रेजेंट होते हैं। अब ये क्या काम करते हैं, शुरू करते हैं। Specialised tissue that helps in transmitting messages within our body. तो ये स्पेशलाइज्ड टिश्यू होते हैं, क्यों होते हैं, क्या काम करते हैं? Helps in transmitting message within our body. Body के अंदर मैसेज को ट्रांसमिट कर रहे हैं, कहाँ से कहाँ? सेंस ऑर्गन से ब्रेन तक और ब्रेन से सेंस ऑर्गन तक। ये इनका स्पेशलाइज्ड फंक्शन है। Contain highly specialised cells called neurons. ये इस काम को करने के लिए हाईली स्पेशलाइज्ड सेल्स को अपने पास रखते हैं, जिसे क्या कहते हैं? Neurons. Neurons has the ability to receive stimuli from within or outside the body and to conduct impulses to different parts. अब ये जो न्यूरॉन्स होते हैं इनके पास ये एबिलिटी होती है कि ये स्टिमुलाई को रिसीव कर सकें। स्टिमुलाई क्या, जो हमने बात की कि हमने किसी हॉट वेसल को टच कर लिया है और वहाँ से हाथ हटाना है, तो इस मैसेज को ये रिसीव करते हैं, ठीक है, बॉडी के अंदर से या बाहर से, एंड then उस मैसेज को बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक कंडक्ट करते हैं। ये मैसेज जो है वो किस फॉर्म में होता है और इलेक्ट्रिकल इम्पल्स के फॉर्म में होता है। ये इलेक्ट्रिकल इम्पल्स क्या होता है अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। अब ये हम जो न्यूरॉन्स की बात यहाँ कर रहे हैं, बेसिकली ये जो न्यूरॉन है ये तीन पार्ट्स से मिलके बना है, साइटोन, डेंड्राइट्स और एक्सोन। ठीक है, इसके स्ट्रक्चर को समझते हैं। तो ये है एक स्ट्रक्चर ऑफ सिंगल न्यूरॉन। ठीक है, तो न्यूरॉन बेसिकली तीन पार्ट से मिलके बना हुआ है। इसे आसानी से समझने के लिए हम इसे ट्री से कंपेयर कर सकते हैं। तो जिस तरह ट्री का मेन पार्ट होता है, ये ट्री का मेन पार्ट है। जो छो-, छोटी छोटी पतली पतली ब्रांचेस ट्री से निकली हुई होती हैं, ये ब्रांचेस यहाँ निकली हुई हैं। ये है ट्री का ट्रंक वाला पार्ट, बीच वाला मोटा पार्ट, और यहाँ से रूट्स निकली हुई हैं। ठीक है, तो ये है न्यूरॉन का बीच वाला पार्ट जिसे साइटोन या सेल बॉडी कहते हैं। इस सेल बॉडी में सेंटर में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। यहाँ से जो छोटी छोटी ब्रांचेस निकली है इन्हें डेंड्राइट्स कहा है। These are very important structure in neurons. Then यहाँ से जो एक लंबी सी ब्रांच निकली है, this is called axon, and जो रूट्स का, रूट्स की तरह यहाँ दिखाई दे रही है, this is called axon terminal. ठीक है, तो ये तो हुई एक स्ट्रक्चर की बात। अब ये जो न्यूरॉन है इन्हीं का तो काम है मैसेज को कैरी करना, मैसेज को ट्रांसमिट करना। तो ये मैसेज को ट्रांसमिट किस तरह करते हैं इस बात को समझते हैं। तो ये है न्यूरॉन। न्यूरॉन का जो ये वाला पार्ट होता है जिसे हम डेंड्राइट्स कह रहे हैं, ये डेंड्राइट्स यहाँ से मैसेज को रिसीव करते हैं, यहाँ से मैसेज इलेक्ट्रिकल इम्पल्स के फॉर्म में रन करता है और इस वाले पार्ट से जिसे एक्सोन टर्मिनल कह रहे हैं, यहाँ इस वाले पार्ट से नेक्स्ट न्यूरॉन का ये वाला पार्ट जुड़ा हुआ होता है डेंड्राइट्स। तो जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स के फॉर्म में मैसेज है वो यहाँ से यहाँ जंप करता है, ठीक है, और फिर नेक्स्ट न्यूरॉन जो होती है वो इसी तरह मैसेज को कैरी करती है। देन अगेन जो उस न्यूरॉन का लास्ट वाला पार्ट होगा ये, उससे नेक्स्ट न्यूरॉन का डेंड्राइट वाला पार्ट जुड़ा होगा। तो इस तरह मैसेज एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में ट्रांसमिट होती जाती है और अपने लास्ट लोकेशन तक पहुंचती है। और इस तरह फिर सेंस ऑर्गन से ब्रेन तक और ब्रेन से सेंस ऑर्गन तक, सेंस ऑर्गन तक मैसेज ट्रांसमिट होता है। ठीक है, तो हमने क्या-क्या पढ़ा है आज? हमने पढ़ा है nervous tissue, नर्वस सिस्टम हमने पढ़ा है, नर्वस सिस्टम कितने पार्ट से मिलके बना होता है ये चीज़ हमने पढ़ी है, इसका क्या स्पेशलाइज्ड फंक्शन होता है ये हमने पढ़ा है, न्यूरॉन्स के बारे में पढ़ा है, न्यूरॉन्स का स्ट्रक्चर हमने पढ़ा है, साइटोन, डेंड्राइट, एक्सोन के बारे में, यहाँ इसके स्ट्रक्चर को हमने देखा है और इसके मैकेनिज्म को, मैकेनिज्म को हमने देखा है। ठीक है, तो ये वाला पार्ट यहाँ हमारा कंप्लीट हुआ। आज इस क्लास के साथ जो टिश्यू चैप्टर है वो यहाँ ख़त्म हो चुका है, Animal tissue वाला पार्ट खत्म हो चुका है। अब नेक्स्ट वीडियो से हम प्लांट टिश्यू वाला पार्ट शुरू करेंगे। And please if you like this video then like and subscribe. Thank you so much.